हेलो दोस्तों, आपका अपनी रसोई में दिल से स्वागत है। तो आज हम बनाने जा रहे हैं रसोई में साबूदाने की खीर, जो व्रत और त्योहारों पर सबकी फेवरेट होती है और भोले शंकर की भी फेवरेट होती है। तो यहाँ मैंने लिया आधी कटोरी साबूदाना और इसको अच्छे से बड़े बर्तन में डालकर हाथों से मलकर धो लिया है। हमें इसे कम से कम चार से पाँच बार तक यहाँ पे धोना है। अक्सर लोगों को यह परेशानी होती है कि हमारा साबूदाना बनाते टाइम चिपक गया है या फिर इसकी गांठ सी बन गई है या फिर हमारा दूध फट गया है। आज हम इसे ट्रिक से बनाएँगे जिससे कि हमारे साबूदाने की खीर खिली खिली सी बन के तैयार होगी। तो यहाँ सबसे पहले ट्रिक यही है कि हमें साबूदाने को अच्छे से रगड़ रगड़ के धोना है, जिससे एक्स्ट्रा स्टार्च निकल जाए और क्लाउडी पानी हमारा बिल्कुल साफ़ हो जाए। ये देखिए दो तीन घंटे के बाद हमारा साबूदाना ऐसा दिखेगा। इसके बाद हम इसे आधी किलो दूध के साथ उबालेंगे। यह मैंने आधी किलो दूध लिया है और इसे गैस पर उबलने के लिए रख दिया है। जब इसमें उबाल आने को हो जाए तो हम अपना साबूदाना इसके अंदर डाल देंगे और थोड़ी थोड़ी देर में हम इसे हिलाते रहेंगे। हमें यहाँ पर धीमी आंच पर इसे पकाना है। गैस बिल्कुल भी तेज़ नहीं करनी है, वरना हमारा साबूदाना बाहर आ जाएगा। ये देखिए हमने साबूदाना इसमें डाल दिया है और अब ये धीमी धीमी आंच पर पक रहा है। ये देखिए करछी से मैंने निकाल के दिखाया, हमारा साबूदाना बिल्कुल अलग अलग फॉर्म में गिरा हुआ है, बिल्कुल भी चिपका नहीं और नहीं नीचे लगा है। इस स्टेज पर हमारा साबूदाना ट्रांसपेरेंट सा दिखने लग जाए तो समझ लेना ये पक चुका है। अब हम यहाँ पे डालेंगे हमारी चीनी। जितना हमने यहाँ पे साबूदाना लिया था आधी कटोरी, उतना ही हमने यहाँ पे डाला है चीनी। आप चाहें तो इसे कम भी डाल सकते हैं अगर आप मीठा खाना कम पसंद करते हो तो। यहाँ मैंने पीसी हुई इलायची भी डाली है, आप चाहे तो वैसे भी डाल सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करना और शेयर भी करना। ये हमारी खीर बनके तैयार है। ये देखिए, न तो हमारा साबूदाना चिपका है, बिल्कुल अलग अलग फॉर्म में है और न ही हमारा दूध फटा है। अब हम इसमें डालेंगे कुछ ड्राई फ्रूट्स। तो यहाँ मैंने डाला है बादाम और किशमिश, आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब।